अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Afreen boutique. आज की इस वीडियो में हम इस आउटफिट को डिज़ाइन करना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। ये ड्रेस दिखने में जितनी ज़्यादा खूबसूरत है, इसे बनाना उतना ही आसान है। अगर आपको बेसिक लेवल की भी stitching आती है तो आप इस ड्रेस को बना सकते हैं घर पर। यहाँ पे हमने बहुत ही ब्यूटीफुल सा नेक डिज़ाइन भी बनाना बताया है। अगर आपके पास सोल्डिंग मशीन नहीं है और आपके पास यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी फ्रेम नहीं है, फिर भी आप इस ड्रेस को बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो वीडियो को आपको एंड तक वॉच करना है। सो गाइज़, इस ड्रेस को बनाने के लिए हमने यहाँ पे टू मीटर साटन का फैब्रिक यूज़ किया है और ये अच्छी क्वालिटी वाली साटन की फैब्रिक है। ये थोड़ी सी गफ होती है। तो इस तरह की हमने दो मीटर साटन की फैब्रिक लेनी है और हमने यहाँ पे ऑर्गेन्जा सिल्क फैब्रिक यूज़ किया है। 2.5 मीटर हमने दुपट्टे के लिए ऑर्गेन्जा फैब्रिक लिया। ऑर्गेन्जा फैब्रिक की जो अर्ज है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, तो उसे हमने दुपट्टे को निकाल कर साइड की बची हुई फैब्रिक को हमने नेक, स्लीव्स और स्लिट्स पे यूज़ करना है। डिज़ाइनिंग के लिए हम यहाँ पे राइनस्टोन चेन का यूज़ करेंगे और ये हमारी झरकन है और यहाँ पे हमने बड़े साइज़ का स्टोन भी यूज़ किया है। सो गाइस, cutting स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए हमने फैब्रिक फोर फोर में रखा हुआ है। यहाँ पे हम ड्रेस की लेंथ मार्क करेंगे, तो आपने फुल लेंथ जितनी लेनी है उससे आप फोर इंच माइनस कर लेंगे, क्योंकि नीचे के साइड पे हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक अटैच करनी है ऑर्गेन्जा की। तो यहाँ पे हम थर्टी एट इंच पे मार्क कर रहे हैं। इसी तरह से सेम हम दूसरी साइड पे भी थर्टी एट इंच पे मार्क करेंगे और इस दोनों निशान को हम मिला लेंगे। इसके बाद हम शोल्डर के लिए मार्क करेंगे, तो शोल्डर मैं सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर रही हूँ। आप नॉर्मली जितना भी शोल्डर लेते हैं इस नेक डिज़ाइन के लिए आप हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। इसके बाद हम आर्म होल के लिए भी सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे और इस निशान को स्ट्रेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम एक बॉक्स रेडी कर लेंगे और इस निशान को मिला देंगे। इसके बाद हम बस्ट के लिए निशान लगाएंगे। यहाँ पे मैं एट इंच पे मार्क कर रही हूँ टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। इसके बाद यहाँ पे हम चाक के लिए निशान लगाएंगे ट्वेल्व इंच और एक निशान वेस्ट के लिए लगाएंगे सिक्स इंच। और यहाँ पे हम वेस्ट की फिटिंग नाप लगा रहे हैं six point five inch and यहाँ पे two inch extra margin. Same यहाँ पे एट इंच पे मार्क करेंगे हम हिप के लिए। एक्स्ट्रा मार्जिन हम यहाँ पे वन इंच टू पॉइंट देंगे फोल्डिंग के लिए। इसके बाद हम इस दोनों निशान को मिला देंगे अंदर के साइड पे। आप चाहें तो यहाँ पे स्केल की मदद से भी राउंड शेप दे सकते हैं। इसके बाद नीचे के साइड पे दामन के लिए मार्क करेंगे, सेम हम एट इंच पे मार्क करेंगे और one inch two point extra margin के लिए स्लिट्स के लिए। इस दोनों निशान को हम मिला देंगे। मैं यहाँ पे इंची टेप की मदद से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम फ्री हैंड से बैक साइड आर्म होल के लिए राउंड शेप देंगे और अंदर के साइड पे point five inch front side arm hole के लिए शेप देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम नेक की विड्थ मार्क करेंगे थ्री इंच और यहाँ पे पॉइंट फाइव डाउन करेंगे शोल्डर और इस दोनों निशान को हम मिला देंगे और इसकी हम सेम कटिंग कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। नेक की विड्थ हम फोर इंच मार्क करेंगे और नेक की लेंथ हम यहाँ पे six point five inch mark करेंगे। इस तरह से हम एक बॉक्स रेडी करेंगे यहाँ पे।
इस तरह से बॉक्स बनाने के बाद यहाँ पे हम हल्के हाथों से राउंड शेप निशान लगा लेंगे और इसकी हम सेम कटिंग कर लेंगे। इस तरह से नेक की कटिंग करने के बाद यहाँ पे एक पट्टी रखेंगे और नेक रेडी कर लेंगे। नेक रेडी करने के बाद यहाँ पे हम ऑर्गेन्जा फैब्रिक लेंगे स्क्वायर साइज़ में और इसे हम रॉन्ग साइड पे रखेंगे और इसके ऊपर मिलाते हुए यहाँ पे बिल्कुल बारीक सिलाई, किनारे की सिलाई लगाते हुए इसे अच्छे से अटैच कर लेंगे। इस तरह से अटैच करने के बाद यहाँ पे हम रॉन्ग साइड से कट कर लेंगे extra fabric. Extra fabric cutting करने के बाद यहाँ पे हम डबल फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच कर लेंगे। सो गाइज इसके बाद यहाँ पे हम हैंड एम्ब्रॉयडरी स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए पहले यहाँ पे हम राइनस्टोन का यूज़ करेंगे। तो फैब्रिक ग्लू आपने बिल्कुल राउंड में लगानी है और बिल्कुल बारीक लगानी है और इसके बिल्कुल किनारे पे लगानी है। सो गाइज इस तरह से हम फैब्रिक ग्लू लगा लेंगे। इसके बाद राइनस्टोन इसके ऊपर रखते जाएंगे हल्के करते हुए और फिंगर की मदद से इसे अच्छे से टैप टैप करते हुए इसे सेट करेंगे। और ये बहुत ही ईजिली सेट हो जाती है गाइज, बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बिल्कुल हल्के हाथों से इसके ऊपर सीधे में मिलाते हुए जाना है और अच्छे से बिठा लेना है। सो गाइज इसके बाद हम यहाँ पे स्टोन का यूज़ करेंगे। स्टोन के लिए हमने ग्लू लगाना है पॉइंट फाइव मार्जिन छोड़ते हुए हमारी शोल्डर stitching के लिए। इसके बाद ग्लू हम लगाते जाएंगे और इसके ऊपर साथ ही हम यहाँ पे स्टोन बिठाते जाएंगे। और ये स्टोन बिठाना भी बहुत ही ज़्यादा इजी है गाइस। तो इस तरह से ग्लू लगाते जाएंगे और स्टोन बिल्कुल इसके पास पास में ही हमने लगानी है और राइनस्टोन से भी बिल्कुल पास होनी चाहिए। इस तरह से पूरे नेक पे हमारी स्टोन सेट हो गई है। इसके बाद हम डबल लाइनिंग लगाएंगे राइनस्टोन की, जिसके लिए हम ग्लू बिल्कुल स्टोन के पास लगाएंगे और इस तरह से ग्लू को पूरे नेक पे लगाएंगे। पहले नेक पे आपने ग्लू लगा लेनी है ताकि ये हल्की सी सेट हो जाए ग्लू भी। तो इससे राइनस्टोन जो है वो बहुत ईजिली हो जाती है इसे सेट करनी। तो राइनस्टोन बिल्कुल इसके पास पास में ही हमने सेट करनी है और आप हल्के हाथों से डैप करेंगे तो स्टोन जो है बहुत अच्छे से बैठ जाती है। सो गाइस इस तरह से हमारी नेक पे भी राइनस्टोन एंड स्टोन की वर्किंग हो गई है। इसके बाद हम नेक के लिए मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से नेक मेज़र करेंगे और इसे हम हाफ करेंगे। हाफ करने के बाद मिडल में इस निशान को लगाएंगे। इसके बाद हम नेक की लेंथ मार्क करेंगे। तो नेक की लेंथ मैं यहाँ पे थ्री इंच टू पॉइंट पे मार्क कर रही हूँ और इस मिडल निशान से हम दोनों साइड पे टू पॉइंट फाइव इंच करके निशान लगाएंगे, फाइव इंच की दोनों साइड से, और इस निशान को हल्के हाथों से राउंड शेप देंगे। इस तरह से राउंड शेप में हमारी नेक के लिए निशान लग गई है। इसके बाद हम साइड पे डिज़ाइनिंग के लिए निशान लगाएंगे। तो डिज़ाइनिंग के लिए जो लेंथ हम मार्क करेंगे वो फोर इंच पॉइंट फाइव पे हम मार्क करेंगे। सेम दूसरे साइड पे भी निशान लगाएंगे हम फोर इंच पॉइंट फाइव और ऊपर की साइड पे हम यहाँ वन इंच मार्क करेंगे। सेम हम दूसरे साइड पे भी वन इंच मार्क करेंगे और इस निशान को हम स्ट्रेट मार्क नहीं करेंगे, यहाँ पे हम हल्के हाथों से राउंड शेप देंगे डिज़ाइनिंग के अकॉर्डिंग। सेम हम दूसरे साइड पे भी राउंड शेप निशान लगाएंगे। इस तरह से निशान लगाने के बाद इस निशान पे पूरे में हम ग्लू लगाएंगे।
इस तरह से ग्लू लगाने के बाद राइनस्टोन इसके ऊपर हम सेट करेंगे। तो सेम हमने इसके ऊपर राइनस्टोन हल्के हाथों से लगाना है और डैप डैप करते हुए इसे अच्छे से सेट करेंगे। सो गाइस, इस तरह से हमारी राइनस्टोन अच्छे से सेट हो गई है। इसके बाद सेम हम यहाँ पे हाफ इंच जितना मार्जिन छोड़ेंगे शोल्डर के लिए और इसके बाद यहाँ पे स्टोन बिठाएंगे। तो स्टोन भी हम अच्छे से ग्लू के ऊपर सेट करेंगे। स्टोन बिल्कुल पास पास में ही हमने सेट करनी है। इस तरह से हम पूरे नेक पे स्टोन अच्छे से सेट कर लेंगे। इसके बाद सेम हम यहाँ पे डबल लाइन राइनस्टोन लगाएंगे, तो जिसके लिए हमने ग्लू बिल्कुल स्टोन के पास पास लगानी है और ये पूरे नेक पे हमने लगानी है हाफ इंच की मार्जिन छोड़ते हुए शोल्डर के लिए। सेम हम राइनस्टोन चेन अच्छे से सेट कर लेंगे। सो गाइस, इसी तरह से सेम हमारी जो डिज़ाइनिंग वाली लाइन है इसके ऊपर ग्लू लगाएंगे और राइनस्टोन अच्छे से सेट करेंगे। राइनस्टोन हमने यहाँ पे अच्छे से सेट करनी है हाफ इंच की मार्जिन छोड़ते हुए और इसके बाद सेम हम यहाँ पे स्टोन लगाएंगे। इस तरह से स्टोन हमने बिल्कुल लेंथ में पूरे में लगा लेनी है। सेम हम दूसरे साइड पे भी स्टोन लगा लेंगे और दूसरी लाइन भी राइनस्टोन की लगा लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम मिडल में झड़कन का यूज़ करेंगे, तो झड़कन को इस तरह से हम ले लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ग्लू बिल्कुल बारीक बारीक बूंदी में हम लगाएंगे। इस तरह से बूंदे में हम पूरे में अच्छे से लगाएंगे और एक एक करते हुए झड़कन को सीधे करते हुए अच्छे से बिठा लेंगे। इसी तरह से सेम हम झड़कन को पूरे में अच्छे से सेट कर लेंगे। सो गाइस, आप देख सकते हैं हमारी नेक कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है। इसके बाद हम यहाँ पे डिज़ाइनिंग को अच्छे से सेट करेंगे। ऑर्गेन्जा फैब्रिक हमने जो एक्स्ट्रा छोड़ी हुई है उसे हम कट करेंगे। सो गाइस, इस तरह से हमने कट करनी है बिल्कुल बारीक। सेम हम दूसरे साइड पे भी कट लगा लेंगे और नेक जो हमारी राउंड की हुई है उसे भी हम कट कर लेंगे हाफ इंच जितना मार्जिन छोड़ते हुए। इस तरह से यहाँ पे कटिंग करने के बाद हैंड स्टिच हमने यहाँ पे करनी है बैक साइड पे। इस फैब्रिक को फोल्ड करेंगे और दूसरे साइड पे आप चाहे तो यहाँ पे ग्लू की मदद से स्टिक भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे हैंड स्टिच देने से ज़्यादा अच्छे से फिनिशिंग आएगी। सो गाइज़, हम यहाँ पे बैक साइड पे हैंड स्टिच ही कर लेंगे। और राउंड नेक आप यहाँ पे थोड़ा सा कट लगा सकते हैं क्योंकि फोल्ड करने में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी। तो इस तरह से फोल्ड करते हुए हम बैक साइड पे नेक भी रेडी कर लेंगे। सो गाइस, हमारी ब्यूटीफुल सी फ्रंट नेक रेडी हो गई है। इसके बाद हमने यहाँ पे पहले ही बैक नेक रेडी कर लिया है। बैक नेक की विड्थ आपने फोर इंच रखनी है और हाफ इंच की मार्जिन देते हुए बैक नेक रेडी कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे हम शोल्डर ज्वाइन करेंगे, तो इस तरह से शोल्डर को मिलाते हुए रखेंगे सीधी साइड से और इस वाले नेक को इस तरह से हैंड स्टिच करेंगे और यहाँ पे दो डोरी हम अटैच करेंगे। सो गाइज़, आप देख सकते हैं हमारी यहाँ पे शोल्डर ज्वाइंट हो गई है। मैं यहाँ पे चाप की सिलाई लगाई हूँ और इस वाले नेक डिज़ाइनिंग पे हमने फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच से यहाँ पे दो डोरी अटैच कर ली है। इसके बाद हम ड्रेस को इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे फिटिंग्स के अकॉर्डिंग साइड की सिलाई लगाएंगे और इस तरह से स्लिट्स की भी फोल्डिंग कर लेंगे दोनों साइड से।
सो गाइज़ आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे फिटिंग्स के अकॉर्डिंग सिलाई लग गई है और स्लिट्स भी बहुत फिनिशिंग के साथ रेडी हो गई है। इसके बाद यहाँ पे हम लेंथ के लिए जो हमने ऑर्गेन्जा फैब्रिक अटैच करनी है और इस पर डिज़ाइनिंग करनी है रोज़ वाली। ऑर्गेन्जा फैब्रिक की विड्थ यहाँ पे फाइव इंच की है एंड लेंथ जो है इसकी यहाँ पे दामन के अकॉर्डिंग हमने कट की है। तो इसे हम इस तरह से सीधी साइड से रखते हुए पीछे के साइड पे पलट लेंगे, चाप की सिलाई लगा लेंगे। Rose pattern हमने पहले से रेडी कर लिया है। आप यहाँ पे अपनी चॉइस के फ्लावर यूज़ कर सकते हैं कोई भी। तो यहाँ पे हम टोटल फोर फ्लावर बनाएंगे। तो इसके लिए हमने पहले एक कॉपी का यूज़ किया, कॉपी रखेंगे नीचे के साइड पे और फ्लावर को अच्छे से थोड़ा सा ऊपर मिलाते हुए सेट करेंगे। और इस तरह से सेट करने के बाद यहाँ पे हम पहले बॉल पिन से भी सेट करेंगे। बॉल पिन से सेट करना गाइस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब आप फ्लावर ड्रॉ करते हैं तो ये ऑर्गेन्जा फैब्रिक काफ़ी ज़्यादा फिसलती है। तो इसके लिए हम यहाँ पे अच्छे से बॉल पिन से सेट करेंगे। इस तरह से रोज़ फ्लावर सेट करने के बाद यहाँ पे चौक की मदद से इसके ऊपर लाइन ड्रॉ करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे मार्कर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे चौक का यूज़ कर रही हूँ। और चौक हमने बिल्कुल इसके लाइन के ऊपर ऊपर ही ड्रॉ करनी है। आप लाइन जितनी अच्छी ड्रॉ करेंगे आपके फ्लावर जो है उतनी अच्छी बनकर आएगी। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप जो ड्रॉ कर रहे हैं वो बहुत ही परफेक्ट हो। तो हम बिल्कुल लाइन के ऊपर ही अच्छे से ड्रॉ करेंगे। और ये चौक की मदद से जो हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रहे हैं ये बाद में मिटती नहीं है, ये बहुत अच्छे से रहती है। तो इसके ऊपर हम अच्छे से राइनस्टोन लगा सकते हैं। सो गाइज़ अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का जल्द से जल्द रिप्लाई दूंगी। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती हो, थोड़ी सी भी आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। और हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस डिज़ाइंस को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही प्यारी ड्रेस है और प्यारी डिज़ाइन है क्योंकि ये ट्रेंड पे भी चल रही है, तो मैंने आपको बहुत ही इजी तरीके से बनाना बताया है। इस तरह से निशान लगाने के बाद बॉल पिन हम निकाल लेंगे और कॉपी के ऊपर ही यहाँ पे राइनस्टोन लगाना स्टार्ट करेंगे। तो पहले हम फैब्रिक ग्लू को बिल्कुल लाइन के ऊपर ही अच्छे से लगाएंगे और राइनस्टोन इसके ऊपर मिलाते हुए रखेंगे और हल्के हाथों से टैप करेंगे तो ये ईजिली बिल्कुल शेप में अच्छे से सेट हो जाती है। सो गाइज़ मैं आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहूँगी, अगर आप मार्केट से राइनस्टोन ले रहे हैं तो वो आप अच्छी क्वालिटी के लें, वरना फिर इतनी मेहनत के बाद भी आपकी जो मेहनत है वो वेस्ट हो जाएगी क्योंकि राइनस्टोन जो है वो बहुत जल्दी ब्लैक हो जाती है। तो इसके लिए आप राइनस्टोन की जो क्वालिटी है वो अच्छी वाली लें।
मैं यहाँ पे टोटल राइनस्टोन ट्वेल्व मीटर ली हूँ, जो कि हमारी neck designing, sleeve designing and यहाँ पे दामन की डिज़ाइनिंग में यूज़ हो गई है टोटल। आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइज़, हमें यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी फ्रेम की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ी है और ये इजीली डिज़ाइन हो जा रही है हमारी फ्लावर। तो ये बनाना काफ़ी ज़्यादा इजी है गाइस, तो आप इसे बिल्कुल भी टफ ना समझिए। ये बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। सो, इस तरह से आप ज़रूर इस डिज़ाइन को एक बार ट्राई करें। सो गाइस, इस तरह से आप देख सकते हैं हमारे पूरे फ्लावर पे अच्छे से राइनस्टोन लग गई है और एक रोज़ हमारी रेडी हो गई है। इसी तरह से हम यहाँ पे थ्री और रोज़ रेडी करेंगे और राइनस्टोन लगाकर ओवरनाइट ड्राई होने के लिए रख देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम फिनिशिंग के लिए जरदोसी का यूज़ करेंगे। तो ये सिल्वर कलर की जरदोसी हमने ली है और सेम यहाँ पे हम हाफ इंच जितना मार्जिन छोड़ते हुए डबल लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये मैं डायरेक्ट यहाँ पे ग्लू की मदद से ड्रॉ कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे पहले चौक की मदद से निशान भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सेम बिल्कुल रोज़ के पास पास में ही ड्रॉ कर लेती हूँ इस तरह से निशान। इसी ग्लू के ऊपर हम यहाँ पे जरदोसी लगाना स्टार्ट करेंगे। जरदोसी जहाँ पे आपकी जो लाइनिंग की कोनी आती है वहाँ पे आप अच्छे से कट करें, उसके बाद फिर सेम लाइन पे ड्रॉ करके अच्छे से बिठाएंगे तो ये सेट हो जाती है। इस तरह से जरदोसी लगाने के बाद इसे ड्राई होने के लिए थोड़ी देर रखेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के लिए हमने अगरबत्ती का यूज़ किया है। तो अगर आपके पास यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन नहीं है तो आप इस अगरबत्ती की मदद से बहुत ही फिनिशिंग के साथ यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक आप कट करके निकाल सकते हैं। तो इससे जो आपके डिज़ाइनिंग की लुक आती है वो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल आती है। तो इस तरह से आप यहाँ पे अगरबत्ती का यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से नीचे के साइड पे एक्स्ट्रा फैब्रिक निकालने के बाद हमारी साइड वाली फैब्रिक को भी हम अच्छे से यहाँ पे सेट कर लेंगे। तो गाइस, इस तरह से हमारी दामन की डिज़ाइनिंग रेडी हो गई है। इसके बाद यहाँ पे हम अपनी स्लीव्स हमने रेडी करके रखा हुआ है, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जा रही थी, इसलिए स्लीव पे हमने यहाँ थ्री पीस रोज़ बनाया है और सेम हमने इसे दामन जैसे ही रेडी किया है। इस तरह से स्लीव्स को डबल फोल्ड करेंगे और फिटिंग्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे। इसके बाद राउंड करते हुए स्लीव्स को अच्छे से अटैच कर लेंगे। तो मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ स्लीव्स की लुक इस तरह से आएगी और इसे सेम आपने यहाँ पे दामन के जैसे ही बनाना है, तो इसमें कुछ भी अलग नहीं है।
सो गाइस, इस तरह से हमारी बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल आउटफिट रेडी हो गई बनकर। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नेक्स्ट वीडियो के लिए हमें कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, take care, thank you so much.